हेलो दोस्तों welcome to my channel welcome to अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो welcome to my Instagram अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो welcome to my YouTube channel अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो welcome to my Facebook तो गाइज़ आज ये वीडियो बनाने का मेरा सबसे बड़ा मकसद है कि मैं अपना weirdexperience शेयर करने वाला हूँ। ये मतलब कम से कम दो या दो तीन महीने पहले मेरे साथ हुआ था। तो मतलब बहुत दिन मैं मतलब भूल भी गया था तो मैं सोचा why not कि मैं ये शेयर कर दूँ अपने मतलब किसी के साथ अगर हुआ होगा तो उसे उसे थोड़ा हेल्प मिलेगा, कैसे उसे आप उस, कैसे उसको फेस करना है, उसको हेल्प मिलेगा। इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है तो लेट्स गेट स्टार्टेड तो गाइस कैसा हुआ था, एक दिन मैं किसी रीज़न से बाहर गया था रात को, करीब करीब नौ या नौ या साढ़े नौ के आसपास मैं बाहर गया था, अपना काम कर कर मैं रिटर्न आ रहा था अपने घर पे। तो लाइक वहाँ जिस एरिया से मैं रिटर्न आ रहा था काफ़ी भीड़ भाड़ वाला एरिया था, लेकिन बहुत रात हो गई तो नॉर्मली हमारे यहाँ शहर में वहाँ पे भीड़ रहती है, लेकिन कैसे रात हो गई थी, नौ साढ़े नौ बज गए थे, तो शायद वहाँ पे भीड़ कम थी। तो वो जो रास्ता था वो ऐसा फोर वे रोड था, मतलब चार रास्ता था। तो मतलब आज जब हम कभी भी ड्राइव करते हैं ऐसे को, कोई भी हम, मैं हो आप हो, कोई भी ड्राइव करते हैं तो कोई भी अगर सामने से आए तो आपका मतलब आई कांटेक्ट होता है, एक सेकंड के लिए आप किसी से आई कांटेक्ट करते हो। मेरा भी वैसा हो गया था, रात को एक बंदा सामने से आ रहा था, मैं मैं ऐसे जा रहा था और वो मेरे सामने से आ रहा था। तो सामने से आते समय एक सेकंड के लिए हम, हम मैंने आई कांटेक्ट किया उससे, आई कांटेक्ट करके मैं अपना अपना चला गया, अपना अपना चला गया। तो फिर वो बंदा भी अपना अपना अपोजिट, मेरे अपोजिट वो वो भी चला गया था। तो चला जाने के बाद मैं जाए जा रहा हूँ, सीधा जाए जा रहा हूँ, मैंने क्या देखा कि वो बंदा मुझे फॉलो कर रहा है। And I was like weird, मुझे मुझे बहुत वियर्ड लगा कि कोई बंदा मुझे क्यों फॉलो करेगा, क्योंकि रस्म बहुत वियर्ड लगा मुझे। बोला मैंने पहले तो अपने जो इंस्टिंक्ट होता है, अपना जो ये होता है कि ऐसा कोई फॉलो कर रहा है, मैंने उसको पहले इग्नोर किया, कम्प्लीटली इग्नोर किया कि शायद कहीं जा रहा होगा अपना अपना, मैं क्यों ध्यान दूँ। मैंने उसको इग्नोर किया, इग्नोर किया तो बंदा फॉलो किए जा रहा है, किए जा रहा है। एक पॉइंट पे मैंने बोला लेट्स टेस्ट इट. मैंने अपने, मैं जो अपने टू व्हीलर पे था, मैंने अपना स्पीड जो है टू व्हीलर का वो कम किया। उस बंदे ने भी अपने गाड़ी का स्पीड कम कम कर लिया। मैंने बोला इसने भी कम कर लिया है, कोई नहीं कुछ होगा इसका। रास्ता मतलब सुमसाम था, ऐसा कोई नहीं था कि भीड़ भाड़ वाला एरिया है और ये बंदा इसको जाने की जगह नहीं है तो वो मेरे पीछे ऐसे लग आया हुआ है, ऐसा खड़ा है, ऐसा कुछ नहीं था। रास्ता पूरा क्लियर था, वो बंदा कैसे मुझे ओवरटेक कर कर जा सकता था। लेकिन वो उसने भी स्पीड स्लो किया, मैं, मुझे फिर थोड़ा डाउट हुआ कि इसके बाद ये क्यों मुझे फॉलो कर रहा है, कुछ भी सीन हो सकता है। वो मेरे पास थोड़ा मोबाइल था, कैश था, तो ये लूट सकता है मुझे, कुछ भी सीन हो सकता है। तो मैंने क्या अपना गाड़ी का स्पीड जो है वो थोड़ा फास्ट कर लिया। फास्ट जैसे ही मैं करता हूँ उसने भी फास्ट कर लिया, वो भी मेरे पीछे आ रहा है। एंड I was like ये बिल्कुल मुझे फॉलो कर रहा है। तो मैं फिर भी जाने दो यार, आप ऐसे रात को किसी से उलझते नहीं हो, आप अपना अपना सीधा सीधा जाते हो जाते हो। तो मेरा दिमाग ख़राब कब हुआ, जब वो बंदे ने हॉर्न बजाना स्टार्ट किया, like P P P P P P, and I was like भाई रास्ता खाली है, ओवरटेक करके जा, मेरे पीछे क्यों लगा है, ओवरटेक करके जा। मेरी पूरी तैयारी थी कि अगर ये बंदा कुछ उल्टा सीधा करता है तो मैं सीधा उसको पंच कर दूंगा, मैं कुछ नहीं देखूंगा, चाहे मार पिटाई हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। मेरी पूरी इतनी तैयारी थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपके साथ कभी ऐसा होता है तो ऐसे सिचुएशन में कभी गड़बड़ी में अपने घर मत जाना, क्योंकि ये बंदे अगर आपका घर ऐसे ऐसे जो कमीने लोग होते हैं, अगर आपका घर देख लेना तो हो सकता है ये आपको स्टॉक करे, रोज़ आपके घर के बाहर आकर खड़े हो जाए, या कुछ भी हो सकता है, कुछ भी अनसेफ, अगर लूट, अगर ऐसा मुझे मतलब पता ही नहीं चल रहा है बंदा क्या सीन है इसका, ये मतलब मैं कुछ लूटना चाह रहा है, मेरे पास मोबाइल कैश था, थोड़ा बहुत कैश था, तो ये मुझे लूटना चाह रहा है या फिर कोई गे वाला एंगल है, कुछ है क्या, मुझे समझ में आ रहा था। और, और एक चीज़, मैंने जो अपने हेयर है वो ऐसे नीचे टाई किए हुए थे, लाइक मैं एक तो जब बाहर जाते हैं तो अपर बर्न तो पहनता हूँ या फिर लोअर बर्न पहनता हूँ, तो मैंने लोअर बर्न पहना हुआ था। तो बंदा मैंने तो जैसे उसने हॉर्न बजाना स्टार्ट किया, मैंने अपनी गाड़ी से उतरा और मैंने उसको बोला कि भाई क्या सीन है, क्या चाहिए तेरे को। तो उसने जैसे ही मैंने बोला ना क्या चाहिए तेरे को, तो उसने बोला क्या दोगे, and I was like what, क्या दोगे? तो मैंने बोला क्या चाहिए, एंड वो बोला क्या दोगे, and I was like fuck. अबे ज-, मैंने उसको बोला चल जा, निकल, चल निकल। मैंने इसको ऐसा किया तो तब जाके उसने मुझे फॉलो करना बंद किया। तो कैसी मतलब बहुत ही ज़्यादा वियर्ड है, मतलब, अम, क्या सीन था ये, मुझे कुछ अभी भी, अभी भी मैं सोचता हूँ तो मुझे बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है, लगता है ये मुझे समझ में ही नहीं आता ये क्या हुआ मेरे साथ। तो बड़ा मतलब वियर्ड सा एक्सपीरियंस है ये मेरा। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ वियर्ड हुआ है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मुझे टैग कर सकते हैं। तो that's it, this was my weirdexperience. Thank you so much guys. Subscribe to my youtube channel, follow me on Instagram and follow me on Facebook. और फेसबुक के मेरे लाइक 26,000 प्लस फॉलोअर्स हो गए हैं। Thank you so much to you guys, thank you so much, keep loving, keep supporting, thank you.